जंगली सवाना के बीचों बीच हाथियों का एक परिवार रहता था। उनमें से एक हाथी का बच्चा एली भी था, जो साहस और जोश से भरा हुआ था। जिससे वह खिल-खिला उठी। एली के साहसिक कारे हमेशा सहज नहीं थे। वह लताओं में उलज गई थी और एक बार उसने गलती से दीमकों के टीले को पहाड़ी समझ लिया था, जिस पर वह चड़ सकती है। एक गर्म दोपहर में एली को एक पानी का गड़ा मिला। उसने खनुशी से पानी छिड़का और पानी छिड़का जिससे एक शानदार गंदगी पैदा हो गई, जिसने उसके परिवार को टांके में डाल दिया। जैसे जैसे एली बड़ी हुई, वह खुद को साबित करने के लिए द्रड हो गई। उसने अपनी ताकत दिखाने के लिए द्रड संकल्प के साथ लकडियां उठाने का अभ्यास किया। एक दिन एली ने युवा जानवरों की एक भव्य परेड का आयोजन किया। उसने अपने सिर पर फूलों का मुकुट रखकर हसी और खुशी फैलाते हुए रास्ता दिखाया। और इसलिए एली बड़ी होकर एक आनंद मै और निडर नेता बन गई जिसने हम सभी को याद दिलाया कि खुशी और सफलता उन ही को मिलती है जो बड़े सपने देखने और जीवन के रोमांच को अपनाने का साहस करते हैं। और आनंद के साथ नेत्रित्व करने से कभी न डरें।